स्वागत है आप सबका फिर से मेरे चैनल पर, जिसका नाम है T A G Tally account G S T. दोस्तों, Tally Prime सॉफ्टवेयर में अपनी कंपनी के अंतर्गत आप जो भी वाउचर एंट्रीज करते हैं, उससे पूर्व के जो भी कार्य करते हैं, उसके बेस पर, उसके आधार पर ऑटोमेटिक कई सारी रिपोर्ट्स तैयार होती हैं। और यदि आप Tally Prime सॉफ्टवेयर में कार्य करने में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, मास्टर बनना चाहते हैं, तो ये ज़रूरी है कि इन सारी रिपोर्ट्स को आपको देखना आना चाहिए, क्योंकि ये सबसे महत्वपूर्ण अंग है Tally Prime सॉफ्टवेयर में कार्य करने का। आज की वीडियो में हम बात करेंगे अपनी कंपनी के अंतर्गत आपने कोई Product Purchase किया और उस Product को सेल किया। अब उस Product के बारे में आप ये जानकारी लेना चाहते हैं कि उस Product को आपने कब कब, किस किस से, कितना कितना, किस किस रेट में परचेज किया और उसी Product को कब कब, किस किस रेट में, किस किस को, कितना कितना सेल किया, तो ये आप कैसे देखेंगे। इसके अलावा किसी Product के बारे में आप ये जानकारी लेना चाहते हैं कि वो Product आज की डेट में हमारे पास Stock में कितना है और उसकी वैल्यू कितना है, तो ये कैसे देखेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, गेटवे ऑफ Tally मुख्य मेन्यू है, यहाँ से रिपोर्ट सेक्शन के अंतर्गत आपको लिखा हुआ मिलेगा stock summary. Stock summary report को सिलेक्ट करके और आपको एंटर प्रेस करना है। तो मैं डाउन एरो से यहाँ पर आ जाता हूँ Stock समरी में, मैंने Stock समरी को सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया। तो जब आप इस जगह पर आएँगे तो जितने भी आपने Stock आइटम क्रिएट कर रखे होंगे, उन Stock आइटम को लेकर आपने ट्रांजैक्शन किए होंगे, वो सारे के सारे Stock आइटम्स आपको इस एक ही स्क्रीन पर मिल जाएँगे। 10, 20, 50, 100, 200, 500 जितने भी आपके Stock आइटम होंगे वो आपको इस जगह पर मिल जाएँगे। हम क्या करते हैं कि जो भी Product होते हैं उसी के नेम से Stock आइटम क्रिएट कर लेते हैं और फिर उसको लेकर ट्रांजैक्शन करते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो Stock आइटम क्रिएट कर रखे हैं वो Stock आइटम मुझे इस जगह पर दिखाई दे रहे हैं और हर Stock आइटम के सामने आप यहाँ पर देखेंगे तो Stock आइटम के यहाँ पर क्वांटिटी के कॉलम में आपको जो क्वांटिटी दिखेगी वो Closing Balance होगा, यानी आज की डेट में जितना आपके पास Stock है वो आपको क्वांटिटी के कॉलम में मिल जाएगा। रेट के कॉलम में औसत रेट मिल जाएगा, वैल्यू के कॉलम में वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है ना। अब यहाँ पर किसी भी Stock आइटम के बारे में मुझे और भी जानकारी लेना है तो क्या कीजिए, आप उस Stock आइटम को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर दीजिए। यहाँ पर अमंड्स Stock आइटम है उसके बारे में मुझे और भी जानकारी लेनी है तो अमंड्स को मैंने सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया। अब देखिए यहाँ पर सबसे ऊपर लिखा हुआ मिल रहा है अमंड्स, है ना, और पीरियड में देखेंगे तो 1 अप्रैल 2023 से लेकर 1 जनवरी 2024 यहाँ पर अमंड Stock आइटम के बारे में मुझे मंथली वाइज सारी जानकारी मिल रही है। अब यहाँ पर देखिए परचेज की जानकारी आपको कहाँ मिलेगी, सेल की जानकारी कहाँ मिलेगी और Closing Balance की जानकारी कहाँ मिलेगी, उसको समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर आपको मिलेगा Inward का कॉलम और एक मिलेगा Outward का कॉलम। Inward का कॉलम यानी परचेज की जानकारी आपको जो Inward का कॉलम है उसके अंतर्गत मिलेगी और यहाँ पर जो जानकारी मिलेगी वो अमंड्स Stock आइटम की मंथली वाइज हमें जानकारी मिलेगी, क्वांटिटी के कॉलम में क्वांटिटी की। जैसे कि देखिए अप्रैल मंथ में यहाँ पर Inward में 100 हो रहा है चौंतीस सौ किलोग्राम क्वांटिटी कॉलम, इसका मतलब अप्रैल मंथ में मैंने अमंड्स Stock आइटम को चौंतीस सौ किलोग्राम परचेज किया और जिसकी वैल्यू थी छह लाख साठ हजार रुपए। Outward के कॉलम में आपको सेल की जानकारी मिलेगी और Outward के कॉलम में हम अप्रैल मंथ में देख रहे हैं तो 1000 किलोग्राम क्वांटिटी के कॉलम में सो रहा है। इसका मतलब अप्रैल मंथ में मैंने 1000 किलोग्राम अमंड्स Stock आइटम को सेल किया है जिसकी वैल्यू थी दो लाख पंद्रह हजार पाँच सौ रुपए। और अप्रैल मंथ के लास्ट में 30 अप्रैल में जो क्लोजिंग स्टॉक था वो था चवालीस सौ किलोग्राम, जिसकी वैल्यू थी आठ लाख बाईस हज़ार नौ सौ बासठ रुपये तिरानवे पैसे। इस तरह से आपको ये जानकारी मिलती है। अब किसी मंथ के बारे में आपको और डिटेल में जानकारी लेना है तो उस मंथ को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर दीजिए। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, अक्टूबर मंथ के बारे में मुझे जानकारी लेनी है मंथ स्टॉक आइटम से रिलेटेड, तो अक्टूबर मंथ को मैंने यहाँ से सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया। तो देखिए एक अक्टूबर से लेकर इकतीस अक्टूबर का पीरियड हो गया और इस बारे में हम यहाँ पर सारी जानकारी ले सकते हैं। इसके अलावा ये आप यहाँ पर अल्ट के साथ एफ टू प्रेस करके कोई भी पीरियड कर दें तो उस पीरियड के बारे में भी आपको जानकारी मिल जाएगी, Inward Outward यानी परचेज सेल की और Closing Balance की भी। अब इस जगह जब आप आ जाएंगे तो देखिए यहाँ पर डेट के कॉलम में डेट मिलेगा, पर्टिकुलर के कॉलम में देखेंगे तो पार्टी के नेम मिलेंगे, जिन पार्टी से आपने परचेज किया, जिन पार्टी से आपने सेल किया, है ना, वो सारी की सारी जानकारी आपको इस जगह पर मिल जाएगी। Inward के कॉलम में आपको पूरी डिटेल में जानकारी मिलेगी कि किस किस से आपने किस किस रेट में, रेट का कॉलम भी यहाँ पर हो जाएगा। Inward में देखेंगे तो Inward में क्वांटिटी भी है, रेट भी है और वैल्यू भी है, है ना। तो जिस जिससे आपने परचेज की Inward के कॉलम में आप आएंगे, जिससे भी आपने परचेज की, किस, किस क्वांटिटी में उससे परचेज की, उसकी पर क्वांटिटी की रेट क्या थी और उसकी वैल्यू क्या थी, वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी, है ना। Outward के कॉलम में देखेंगे तो सेल की जानकारी आपको मिलती रहेगी यहाँ पर बराबर से, है ना। जैसे कि देखिए रजत ट्रेडर्स से को मैंने सेल की थी तो सेल में क्वांटिटी है यहाँ पर 220 किलोग्राम। एक अक्टूबर को मैंने रजत ट्रेडर्स को सेल की थी, देखिए यहाँ पर सेल्स वाउचर टाइप में शो रहा है। 220 किलोग्राम मैंने इनको सेल किया था, दो सौ पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से सेल किया था और जिसकी वैल्यू थी सैंतालीस हज़ार तीन सौ रुपये, है ना। तो इस तरह से हम जानकारी ले सकते हैं। और किसी भी एंट्री के बारे में आपको और जानकारी लेना, उस एंट्री को सिलेक्ट कीजिए, एंटर प्रेस कर दीजिए, तो आप ये जानकारी भी यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको कोई भी स्टॉक आइटम है उसके बारे में, उसके बारे में आपको Inward जानकारी लेनी है, यानी परचेज की जानकारी लेनी है तो परचेज की जानकारी पूरी डिटेल में आपको इस जगह पर मिल जाएगी। सेल की जानकारी लेना है तो Outward के कॉलम में सेल की सारी जानकारी मिल जाएगी और Closing Balance आपको Closing Balance मिल जाएगा, ठीक है ना। अब मैं एस्केप की प्रेस करता हूँ। अब मुझे ये देखना है कि आज के डेट में ये जो अमंड स्टॉक आइटम है वो हमारे पास स्टॉक में कितना है और उसकी वैल्यू कितनी है। तो देखिए यहाँ पर Closing Balance का जो कॉलम है वहां पर सबसे नीचे यहाँ पर हमको शो रहा है तीन हजार नौ सौ तीस किलोग्राम Closing Balance, यानी आज की डेट में जो लास्ट डेट है जिसमें कि मैंने एंट्री की थी, है ना, तो उस डेट में मेरे पास यहाँ पर उनतालीस सौ तीस किलोग्राम अभी स्टॉक में है अमंड्स स्टॉक आइटम और जिसकी वैल्यू है सात लाख इकहत्तर हजार छह सौ उनचास रुपए इक्कीस पैसे, है ना। तो इसी तरह से आप किसी भी स्टॉक आइटम के बारे में जानकारी ले सकते हैं। और यहाँ पर मैं अमंड्स स्टॉक आइटम को सिलेक्ट करके आया था, इसी जगह पर रहकर आपको किसी दूसरे स्टॉक आइटम के बारे में यही जानकारी लेनी है तो यहाँ पर साइड में स्टॉक आइटम का बटन है, इस पर क्लिक कीजिए या F4 press करिए कीबोर्ड से और दूसरा स्टॉक आइटम यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। अब मैंने शुगर को यहाँ पर सिलेक्ट किया तो देखिए अब मुझे शुगर स्टॉक आइटम के बारे में मंथली वाइज पूरी जानकारी मिल रही है और क्लोजिंग स्टॉक और क्लोजिंग वैल्यू भी हम इस जगह पर देख पा रहे हैं। तो दोस्तों मैं समझता हूँ आज का जो टॉपिक था वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।